भारत खान पान का भंडार है यहां हर रसोई में पारमपरिक एवं आधुनिक रूप से खाना बनाया जाता है इस भंडार को खोजने के लिए स्वाद एक अनोखा जरिया है यह चैनल भोजन प्रिय के लिए एक मात्र खोज है स्वाद का यह अप्रियतन आपको दोसे के विभिन प्रकार के रुची से वाकिफ कराना है यह चैनल वैसे ही कुछ वियंजनों को आपके सामने प्रस्तुत करता है बीन एंड एपिल सालसा दोशा मेक्सिकन स्टाइल में राजमा और एपिल के इस्तिमाल से यह दोशा कैसे बनता है चलिए देखते हैं स्वाद अनुसर चीनी एक चमच काली मिर्च पाउडर तीन ग्राम जीरा पाउडर तीन ग्राम पुदीना चटनी पाँच ग्राम बनाने की विधी दोशा का बैटर बनाने के लिए पहले एक बरतन में चावल उसना चावल उरद दाल मेंथी चनादाल चूडा और पानी डालके अच्छे से मिलाके दो से तीन गंटे भिगोले और अच्छे से पीस के छे से साथ गंटे के लिए फूलने छोड़ दे सबसे पहले एक बरतन में भिंगोया राजमा कटा प्याज कटा सेब हरी मिर्च धनिया पत्ता नीम्बू का रस नमक चीनी काली मिर्च पाउडर जीरा पाउडर डालके अच्छे से मिला ले अब तवा गरम करके पोच ले और उस पे मोटा दोशा बना ले अब तेल डाले उपर से पुदीने की चटनी पूरे दोशे पे फैलाएं और पहले से तैयार सालसा मिक्षर को डाले उपर से थोड़ा तेल डालके कुछ देर पकने छोड़ दे अब दोशा को फोल्ड करके उतार ले बीन्स एंड आपल सालसा दोशा तैयार है इस दोशे में प्रोटीन्स की मात्रा बहुत ही ज़ादा है तो कसरत करने वालों के लिए यह दोशा बहुत ही फाइदे मन्द है और कुछ ऐसे ही दोशे की रसिपीस के लिए हमारे चानल स्वाद को लाइक करें, शेर करें और सब्सक्राइब करें हमारे चानल स्वाद करें